मेरी सोलह साल की बेटी अंधी थी, जिसकी वजह से मैं बहुत परेशान रहती थी। मैं जगह जगह लेकर इसे घूमती थी, मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ था। एक दिन मेरी जिठानी ने एक बाबा के बारे में बताया जो बहुत मशहूर था। मैं अपनी बेटी को एक सत्तर साल के बूढ़े बाबा के पास लेकर गई तो वो कहने लगा कि तुम कल शाम को अपने घर का दरवाज़ा खुला रखना, मैं तुम्हारी बेटी के लिए दवाई लेकर आऊँगा। मैंने इसकी बात मानकर अगले दिन अपने घर का दरवाज़ा खुला छोड़ दिया तो शाम के छः बजे वो बूढ़ा बाबा हमारे घर आ चुका था। बाबा हमारे घर पर आया और इसने अपने थैले से दो पूड़ियाँ दे दी और कहने लगा, इसे खुद भी ले लो, अपनी बेटी को पानी में मिलाकर दे दो, इसके बाद तुम्हारी बेटी देखने लगेगी। मेरी बेटी और मैंने खुशी खुशी इस दवाई को पानी में मिलाकर पी लिया। दवाई पीते ही हमारी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा था और हम बेहोश हो गए थे। ऐसे ही हमारी आंख खुली तो ये देखकर पैरों तले से ज़मीन निकल गई कि मेरी बेटी तो बहुत बुरी हालत में वहाँ पर मौजूद थी। मेरी शादी को पाँच साल हो गए थे, लेकिन अभी तक मेरे पास कोई औलाद नहीं थी। मैंने बहुत सारे डॉक्टर से इलाज करवाया था। मेरी शादी का छठा साल लगा तो मैं प्रेग्नेंट हो गई। मेरे लिए ये बहुत बड़ी खुशी थी और मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। औलाद हासिल करने के लिए मैंने बहुत सारे जतन किए थे। मैंने बहुत सारे डॉक्टर से इलाज करवाया था। मेरे शौहर ने मेरा हमेशा साथ दिया था। मेरे शौहर बहुत ही अच्छे इंसान थे। उन्होंने हमेशा मेरा ख्याल रखा था। मेरे ससुराल वाले मुझे औलाद ना होने पर बहुत ताने दिया करते थे। वो लोग मुझे बांझ समझते थे। मैं इन बातों से बहुत तंग आ गई थी। मैं तो अब हिम्मत ही हार गई थी और अपने शौहर से भी कह दिया था कि तुम चाहो तो दूसरी शादी कर सकते हो, मैं तो तुम्हें औलाद की खुशी नहीं दे पाऊँगी। मगर वो मेरी बातों को इग्नोर किया करते थे। वो कहते थे कि अगर खुदा ने हमारी किस्मत में औलाद का सुख लिखा होगा तो हमें ज़रूर मिलेगा, नहीं तो दूसरी शादी से भी नहीं हुई तो फिर मैं क्या करूँगा। खुदा ने आखिर मेरी सुन ही ली थी। मेरे घर नन्ही सी परी ने जन्म लिया था। मेरी और मेरे शौहर की तो खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। मैं सारा सारा दिन बेटी को गले से लगाए रखती थी, यहाँ तक कि मेरे शौहर बेटी को गोद में लेने के लिए तरस जाते थे। मैं अपनी बेटी को हमेशा महंगे कपड़े पहनाती थी और घर में इसकी ज़रूरत का हर सामान मौजूद था। मेरी बेटी का बचपन बहुत अच्छा गुजरा था और फिर तीसरे साल में लग गई थी, मगर अभी तक इसने देखना शुरू नहीं किया था। मैं इसके सामने कुछ भी करती तो इसे पता ही नहीं चलता था। मैं दुआ की माँ थी, इसलिए सारी बातें इग्नोर करती थी, मगर पड़ोस की औरतें बार बार आकर मुझे एहसास दिलाया करती थीं कि तुम्हारी बेटी तीन साल की हो गई है, अभी तक कुछ देख नहीं सकती। क्योंकि मेरी बेटी के साथ जितने भी लोगों के बच्चे मोहल्ले में पैदा हुए थे वो सब के सब अपनी आंखों से साफ साफ देखते थे। मुझे इनकी बातों ने बहुत ज़्यादा डरा दिया था।
मैं अभी तक किसी के साथ अपना दर्द शेयर नहीं कर पाई थी, क्योंकि मैं ऐसे मोहल्ले में रहती थी जहाँ पर इंसान के अंदर किसी तरह की कमी होने पर इसका वही नाम रख दिया जाता था। ये सोच कर ही मेरा पूरा बदन कांप जाता था कि लोग मेरी बेटी को अंधी बोलेंगे। ये बातें सोच सोच कर मेरा दिल घबरा जाता था। मेरे शौहर भी ये बात अच्छे से नोट कर रहे थे। मुझसे कहते थे कि क्या बात है सोबिया, तुम मुझे इतनी परेशान सी क्यों लग रही हो? मेरे शौहर ने जब मुझसे पूछा तो मैं फूट फूट कर रोने लग गई। मैं कहने लगी, यासिर, हमारी बेटी तीन साल की हो गई है, मगर अभी तक वो कोई चीज़ क्यों नहीं देख पाती? पड़ोस की औरतें मुझे डराती हैं और अजीब अजीब तरह की बातें करती हैं कि शायद हमारी बेटी अंधी है। अब तो मुझे भी यही लगने लगा है, क्योंकि मेरी बेटी इतनी बड़ी हो गई है, अभी तक कुछ देख नहीं पाती। वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुराने लगा और कहने लगा, सोबिया, तुम्हें क्या हो गया है? तुम तो सच में पागल हो गई हो। न जाने कब से ये बातें अकेली ही बर्दाश्त कर रही हो। तुमने अगर मुझसे पहले कहा होता तो हम दोनों मिलकर इसका कोई ना कोई हल निकाल लेते। मैं झट से कहने लगी, तो फिर मुझे बताओ क्या हल निकाला है आपने? यासिर कहने लगे, मैं कल ऑफिस नहीं जाऊंगा, हम दोनों अपनी बेटी को डॉक्टर के पास लेकर जाएंगे। आंखों की रोशनी के लिए शहर में बहुत अच्छे अच्छे डॉक्टर हैं। मेरी बेटी की आंखों की रोशनी वापस आ जाएगी और वो भी देखने लगेगी। डॉक्टर सारा चेकअप करके हमें बता देगा कि हमारी बेटी के साथ क्या परेशानी है। मैं यासिर की बात सुनकर खुश तो हो गई थी, लेकिन फिर भी मेरे दिल में एक बात आ रही थी। मैं कहने लगी, अगर डॉक्टर ने भी कह दिया कि हमारी बेटी पैदाइशी अंधी है तो हम क्या करेंगे? यासिर कहने लगे, तो हम कुछ नहीं करेंगे, हम खुदा का शुक्र अदा करेंगे कि इसने हमें बेटी जैसी रहमत से नवाजा। और तुम्हें पता है कि कितने सालों बाद हमें औलाद मिली थी हमारी बेटी के रूप में, जिसके लिए हम तरस रहे थे। अब अगर इसमें कोई कमी है तो ये भी खुदा की कोई मर्ज़ी है, और हाँ, हमें हर हाल में अपने खुदा की मर्ज़ी को कबूल कर लेना चाहिए। मैंने अपने शौहर की बात सुनकर असबात में सर हिला दिया और कमरे से निकलकर किचन के कामों में लग गई। किचन में काम करते वक्त मैं ये सोच सोच कर परेशान हो रही थी कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरी बेटी पैदाइशी अंधी हो। ये सोच सोच कर मेरा दिमाग फटा जा रहा था। सारा दिन मैंने कुछ खाया भी नहीं था। टेंशन की वजह से मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था और रात को ढंग से नींद भी नहीं आ पा रही थी। मुझे अपनी बेटी बहुत प्यारी थी। मुझे अपनी बेटी की आने वाली ज़िंदगी की हमेशा फ़िक्र रहती थी कि अगर वो ऐसे ही अंधी रही तो आने वाले टाइम में इसकी शादी कैसे होगी, कौन इसे अपनाएगा। और तहज्जुद में उठकर खुदा से गिड़गिड़ाकर दुआएं करती रही कि मेरी बेटी अपनी आंखों से देखने लगे और इसके साथ कोई बड़ी परेशानी ना हो। सुबह मैं उठी तो मेरे सर में बहुत तेज़ दर्द हो रहा था। रो रो कर मेरी आंखें भी सूज चुकी थीं। हॉस्पिटल मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मुझे किसी बहुत बड़ी मुसीबत के पास लेकर जाया जा रहा हो।
सुबह के ग्यारह बज रहे थे। मेरे शौहर ने कहा, मैं शहर के सबसे बड़े डॉक्टर से अपनी बेटी के लिए ये सारी इन्फॉर्मेशन लेकर आ गया हूँ। तुम जल्दी से तैयार हो जाओ और दुआ को भी तैयार कर लो, हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं। मेरी बेटी बहुत अच्छी थी, इसने कभी भी मुझे तंग नहीं किया था। मैं इसे जैसा कहती वो वैसा ही कर लिया करती थी। मैंने अपनी बेटी को प्यारी सी फ्रॉक पहनाई जिसे पहनकर वो बहुत प्यारी लग रही थी और मैं भी तैयार हो गई। इसके बाद हम डॉक्टर के पास चले गए। डॉक्टर ने मेरी बेटी की आंखों का पूरा चेकअप कर लिया था। चेकअप करने के बाद वो कहने लगे, आपकी बेटी के साथ कोई परेशानी नहीं है। जैसे जैसे आपकी बेटी की उम्र बढ़ती चली जाएगी वैसे वैसे इसकी आंखों की रोशनी भी आ जाएगी। आप फ़िक्र मत कीजिए, आपकी बेटी की आंखों की रोशनी वापस आ जाएगी। बस आपको अपनी बेटी का ख्याल रखना होगा। मैं अभी के लिए थोड़ी सी दवाइयाँ दे रहा हूँ, आपकी बेटी की आंखों की रोशनी धीरे धीरे साफ़ होने लगेगी। इसके अलावा हमारे पास काफ़ी सारी सहूलतें भी मौजूद हैं। आप चाहें तो अपनी बेटी को हमारे क्लिनिक भेजकर इसकी ट्रेनिंग करवा सकती हैं। हर हफ्ते अपनी बेटी को हमारे क्लिनिक पर ले आइएगा, आपकी बेटी धीरे धीरे देखने लगेगी। डॉक्टर की बात सुनकर मुझे ऐसा लगा था जैसे किसी ने मेरे कंधों से बहुत भारी बोझ उतार दिया हो। मैं बहुत खुश हो गई थी और मुझे उम्मीद की किरण नज़र आने लगी थी। इसलिए अपने शौहर से कहने लगी कि आप हमें शॉपिंग मॉल लेते चलिए, मुझे दुआ के लिए अच्छे अच्छे कपड़े ख़रीदने हैं। और दुआ की मैंने खूब सारी शॉपिंग की। जब से दुआ पैदा हुई थी मैंने ख़ुद पर ध्यान देना ही बंद कर दिया था। मुझे ना तो पहनने का होश था और ना ही ओढ़ने का। मैं ख़ुद पर बहुत कम ध्यान दिया करती थी। बस मुझे हमेशा अपने शौहर और बेटी की ही खुशियों की फ़िक्र लगी रहती थी। फ़िलहाल अब तो मैं खुश रहने लगी थी क्योंकि डॉक्टर ने मेरी टेंशन थोड़ी कम कर दी थी। इसी तरह से वक्त गुजरता चला गया। हमने इस डॉक्टर की बात में आकर बहुत पैसा खर्च किया। जिस तरह से चेकअप करने को वो कहता हम हमेशा वैसे ही कर लिया करते थे। यही सोच करके शायद हमारी बेटी देख सके, लेकिन धीरे धीरे मेरी बेटी अब नौ साल की हो चुकी थी और इसने अभी तक कुछ भी देखना शुरू नहीं किया था। मैंने यासिर से कहा, अब हम इस डॉक्टर के पास अपनी बेटी को बिल्कुल भी नहीं लेकर जाएंगे, हम अपनी बेटी को किसी और अच्छे डॉक्टर को दिखाएंगे। फिर ऐसा हुआ कि हमने शहर का कोई डॉक्टर नहीं छोड़ा। यहाँ तक कि कोई हमें दूसरे शहर की डॉक्टर की भी राय देता तो हम अपनी बेटी को वहीं लेकर चले जाते, लेकिन हर जगह हमें मायूसी के अलावा कुछ भी हाथ नहीं लगता था। इसके बाद हमारे किसी रिश्तेदार ने हमें कहा कि आप डॉक्टर को छोड़कर किसी होम्योपैथिक डॉक्टर को दिखाएं। किसी दूसरे बच्चे ने भी इसी तरह से देखना शुरू किया था। वो डॉक्टर बहुत अच्छा है, तुम देखना तुम्हारी बेटी भी देखने लगेगी। अब मुझे एक नया रास्ता दिखाई दे गया था और मैं इसी रास्ते की तरफ चलने लगी थी।
कई साल हमारे इसी तरह से बर्बाद हो गए थे और ऐसे ही करते करते मेरी बेटी चौदह साल की हो गई थी, मगर अभी तक इसे कुछ दिखाई नहीं देता था। मेरे शौहर की जितनी भी तनख्वाह होती थी वो सारी हम दुआ के इलाज पर ख़र्च कर दिया करते थे, इसलिए हम अपने बुढ़ापे के लिए कुछ पैसे महफूज भी नहीं कर पाए थे। मेरी बेटी अब धीरे धीरे जवान हो रही थी और वो इतनी खूबसूरत हो रही थी कि मैं इसे दिल भर कर देखने से भी डरती थी कि कहीं मेरी बेटी को मेरी ही नज़र ना लग जाए। हमारे आस पड़ोस के लोग भी मेरी बेटी की खूबसूरती की तारीफ़ किया करते थे और सब लोग यही कहा करते थे कि सोबिया की बेटी दुआ बहुत खूबसूरत है, अगर ये बेचारी देखती भी होती तो इसके घर पर अभी से ही इसके रिश्ते आने शुरू हो जाते। लोगों की ये बातें सुनकर मेरा दिल जलता रहता था। मेरी उम्र इतनी नहीं थी, लेकिन ज़्यादा टेंशन लेने की वजह से मेरे चेहरे पर झुर्रियाँ आने लगी थीं और मैं बुरी लगने लगी थी। एक दिन हमारे साथ एक बड़ा हादसा हुआ था। एक दिन हम अपनी बेटी को लेकर एक हकीम के पास गए थे। उन्होंने मेरी बेटी को कुछ खाने के लिए दिया और कहने लगे कि कुछ दिनों के बाद ही तुम्हारी बेटी देखने लगेगी। हमने इनको इनकी फ़ीस दी और वापस आने के लिए खड़े हो गए थे और बाहर आए। हमारे सामने ही एक बाईस साल का लड़का अपनी बाइक पर जा रहा था। एक तेज़ रफ्तार कार इसे टक्कर मारकर आगे बढ़ गई। वो जवान लड़का ज़मीन पर गिर गया था और इसके सर से बुरी तरह से खून बह रहा था। यासिर उस लड़के के पास गए। उन्होंने आसपास खड़े कई लोगों को मदद के लिए बुलाया, लेकिन इसकी मदद करने के लिए कोई भी आगे नहीं बढ़ा था। बड़ी मुश्किल से एक टैक्सी वाला इस लड़के को अस्पताल लेकर जाने के लिए राज़ी हुआ। हम इसे अस्पताल लेकर गए तो डॉक्टर ने अपना इलाज करना शुरू कर दिया था। फिर मैं अपनी बेटी को लेकर घर आ गई थी, जबकि यासिर रात भर इस लड़के के साथ अस्पताल में ही रहे थे। जब वो वापस आए तो उन्होंने बताया कि इस लड़के की हालत काफ़ी सीरियस थी और वो कोमे में चला गया था और इसके पास ऐसी कोई भी चीज़ मौजूद नहीं थी जिससे इसकी पहचान की जा सकती हो। मैंने इस लड़के के लिए बहुत सारी दुआएं की थीं। न जाने वो लड़का किस माँ का बेटा था और इसकी माँ इसके लिए कितना परेशान हो रही होगी। कुछ दिन मेरे शौहर इसी तरह अस्पताल जाते रहे और इस लड़के का इलाज चलता रहा। वो कुछ ठीक हुआ तो मेरे शौहर इसे हमारे घर पर लेकर आ गए थे। उस लड़के के सर पर पट्टी बंधी हुई थी। मैंने अपने शौहर की तरफ घूरते हुए देखा तो वो इस लड़के को गेस्ट रूम में छोड़कर आए और कहने लगे, सोबिया, ये लड़का होश में तो आ गया है, लेकिन अपनी यादाश्त खो चुका है। डॉक्टर ने कह दिया है कि हम इसको डिस्चार्ज कर देते हैं और धीरे धीरे इसका ट्रीटमेंट चलता रहेगा तो इसकी यादाश्त भी वापस आ जाएगी। तब तक मुझे इसे यहाँ लाने के अलावा और कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा।
ये कहाँ जाता, जबकि अभी तक इसकी फैमिली से भी कोई नहीं आया था। किसी ने शायद इसे ढूंढने की भी कोशिश नहीं की थी। मुझे इस लड़के की बहुत फ़िक्र सता रही थी, इसलिए मैं इसको साथ लेकर आ गया। इस लड़के को अपना नाम तो याद आ गया है, इसने अपना नाम वहाब बताया है। मेरे शौहर बहुत परेशान लग रहे थे। फिर मैंने भी इनकी तरफ देखते हुए कहा, यासिर आपको नहीं पता कि हमारी बेटी जवान है। तो वो कहने लगे कि अभी ये लड़का बीमार है, जब तक ये ठीक हो जाएगा तब तक मैं इसके लिए कोई ना कोई ठिकाना ढूंढ ही लूँगा। मैंने इस बात में सर हिला दिया। मुझे भी इस लड़के की हालत देखकर इस पर तरस आता था, इसलिए मैं भी इसका ख्याल रखने लगी थी। वो बहुत प्यारा लड़का था और मैं इसको देखकर सोचती थी कि अगर खुदा मुझे एक और औलाद देता और वो बेटा होता तो आज मेरी फैमिली पूरी हो जाती। शायद मेरा बेटा इसके जैसे ही होता। मैं जब भी इसका कोई काम किया करती तो मुस्कुरा कर मुझे शुक्रिया बोलता था। जहाँ तक मेरी बेटी की बात है तो वो लड़का मेरी बेटी को आंख उठाकर नहीं देखता था। मुझे इसकी शराफत ने बहुत मुतासर किया था। इसी तरह एक महीना गुजर चुका था और वो लड़का धीरे धीरे चलने भी लगा था। एक दिन मैं अपने कमरे में टीवी देख रही थी और मेरी बेटी उस टाइम पर सो रही थी, तो वो लड़का मेरे कमरे में ही आ गया था और मुझसे कहने लगा, आंटी क्या मैं आपसे एक बात पूछ सकता हूँ? हाँ हाँ बिल्कुल ज़रूर पूछो। तो कहने लगा, आंटी मुझे ऐसा क्यों लगता है जैसे आपकी बेटी देख नहीं सकती? क्या आपको नहीं लगता कि आपकी बेटी इतनी बड़ी हो गई है, आपको इसकी आंखों की रोशनी के लिए कुछ करना चाहिए? वह आपकी बात सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैंने इसे कहा, बेटा मेरी बेटी अंधी है और वो देख नहीं सकती। ये बात सुनकर वह आपकी आंखें फटी की फटी रह गई थीं। मैं कहने लगी, जब वो तीन साल की थी तब से ही मैं इसका इलाज करवा रही हूँ। अब वो सोलह साल की हो गई है, लेकिन अभी तक कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इसने सर हिला दिया और कहने लगा, आंटी इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ तो आपने अपनी बेटी का इलाज अभी तक बंद क्यों नहीं करवाया? अगर आप इसे खुदा की मर्ज़ी समझकर कबूल कर लेती तो शायद आपको अभी तक सुकून मिल जाता। मुझे वह आपकी बातें सुनकर बहुत गुस्सा आने लगा था और मैं चिल्लाकर इसे कहने लगी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसे कहने की? दुआ मेरी इकलौती बेटी है, मैं तो मरते दम तक अपनी बेटी का इलाज करवाती रहूँगी जब तक वो ठीक नहीं हो जाती। वो तो फिर भी मेरी बेटी है, लेकिन हम तो तुम जैसे इंसान का भी इलाज करवा रहे हैं। और बस इतना ही नहीं, तुम्हें अपने घर में रहने के लिए जगह भी दी है और तुम्हारे साथ बिल्कुल अपनों जैसा ही रवैया रखा है। तुम्हें तो शायद याद नहीं, लेकिन हमने देखा था तुम्हें एक तेज़ रफ्तार कार हमारी आंखों के सामने टक्कर मार कर गई थी और कोई भी तुम्हें बचाने के लिए आगे नहीं आ रहा था और तुम्हारे बचने के भी चांसेस नहीं थे।
मेरे शौहर ने तुम्हारी मदद की तो क्या हम तुम्हें वहाँ पर मरा हुआ छोड़कर वापस चले जाते? और अब तुम्हारी यादाश्त जा चुकी है और हमें नहीं पता कि तुम्हारा इलाज कब तक चलेगा। तो क्या तुम्हारे इलाज की सोच को बंद कर दें कि इसमें भी खुदा की मर्ज़ी है और तुम्हें अपने घर से निकाल दें? मेरी जवान बेटी के होते हुए भी हमने तुम्हें अपने घर में रहने के लिए जगह दी। वहाब की बात तो सीधा मेरे दिल पर जा लगी थी, क्योंकि जो बात वहाब ने मुझसे कही थी ऐसी बात आज तक मुझे किसी ने नहीं कही थी। और फिर वो अनजान लड़का जिसे इस बात का बिल्कुल इल्म ही नहीं था कि मैं किस तरह से अपनी बेटी को देख देख कर तकलीफ़ में रहती हूँ और किस तरह से हालात का सामना करती हूँ, वो मुझे ऐसी राय कैसे दे सकता है। मैं इतने गुस्से में हो गई थी कि बिना कुछ सोचे समझे ही बोलते चली जा रही थी। वहाब के तो चेहरे का रंग ही उड़ गया था। वो कहने लगा, आंटी मेरा मकसद आपका दिल दुखाना नहीं था। अगर आपको मेरी बात बुरी लगी है तो मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ। मैं पहले से काफ़ी बेहतर हो चुका हूँ और जहाँ तक मेरी यादाश्त की बात है वो भी धीरे धीरे वापस आ ही जाएगी, लेकिन तब तक मैं आप लोगों पर बोझ बनकर नहीं रहना चाहता। मुझे यहाँ से जाना ही होगा। मुझे पता है कि आप लोग एक इज़्ज़तदार और शरीफ मोहल्ले में रहते हैं और आपकी जवान बेटी भी है। लोगों को इल्ज़ाम लगाते हुए ज़्यादा देर नहीं लगती, इसलिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ। मैं अंकल के सामने तो यहाँ से नहीं जा सकता, वरना वो मुझे रोक लेंगे और जाने नहीं देंगे। आप इनको मेरी तरफ से शुक्रिया बोल देना। ज़िंदगी रही तो आप लोगों से फिर मुलाकात होगी और आप लोगों के साथ रहकर मुझे बहुत अच्छा लगा। इतना कहकर वहाब मेरे पास से उठकर चला गया था। मैं अभी तक गुस्से में ही बैठी हुई थी कि वहाब ने आखिर मुझसे ऐसा क्यों कहा था कि मुझे अपनी बेटी की मजबूरी खुदा की मर्ज़ी समझकर कबूल कर लेनी चाहिए। इसने मुझे दिलासा क्यों नहीं दिया और ये क्यों नहीं कहा कि आंटी आपकी बेटी एक न एक दिन ठीक हो जाएगी। और हैरान हूँ मैं आप जैसी माँ पर जिसने अभी तक हिम्मत नहीं हारी। आप ऐसी माँ हो जिसने अपनी भी परवाह नहीं की और अपनी बेटी के इलाज में किसी तरह की कोई कमी नहीं छोड़ी। मैं ये सारी बातें सोचती चली जा रही थी और रोती चली जा रही थी। मेरी बेटी थोड़ी देर बाद सोकर उठ गई थी और वो कुछ परेशान सी लग रही थी। मैंने पूछा क्या हुआ, तो वो कहने लगी, माँ ऐसा लग रहा है वहाब घर में मौजूद नहीं है। माँ आखिर वहाब कहाँ पर चला गया और अगर वो घर में ही है तो फिर मुझसे बात क्यों नहीं कर रहा। मैंने दुआ से कहा, बेटा तुम आराम करो, वो यहीं कहीं होगा। मैंने इसकी बात को इग्नोर किया और अपने काम में लग गई। मेरी बेटी फिर मुझसे बार बार वहाब के बारे में पूछने लगी तो मैंने इसे कह दिया, बेटा वो ठीक हो गया था इसलिए अपने घर वापस चला गया, अब वो हमारे घर कभी नहीं आएगा। मैंने महसूस किया था कि मेरी बेटी एकदम से ही उदास हो गई थी। इसकी आंखों में आंसू आने लगे थे और वो मुझसे कहने लगी, वहाब को इस तरह से हमारे घर से नहीं जाना चाहिए था और वो मुझसे मिलकर भी नहीं गया।
मेरी बेटी को इसके साथ लगाव हो गया था क्योंकि वो मेरी बेटी के साथ बातें करता था। ये बात कहकर मेरी बेटी अपने कमरे में चली गई थी। इसके जाने के बाद जैसे मैं कुछ होश में आने लगी थी। मुझे अपने किए पर पछतावा होने लगा था। न जाने मैंने इस लड़के के साथ इतना बुरा कैसे कर दिया था कि वो हमें छोड़कर चला गया था। अब अगर इस बारे में मेरे शौहर को पता चल जाता तो वो मुझसे बहुत नाराज़ होते और वहाब के जाने से मेरी बेटी भी उदास हो गई थी। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी थी। शाम को मेरे शौहर जब ऑफिस से घर आए तो उन्होंने घर आते ही सबसे पहले वहाब के बारे में ही पूछना शुरू किया था। मैं घबरा गई थी और कहने लगी, वहाब की यादाश्त वापस आ गई थी, इसलिए वो अपनी फैमिली के पास वापस चला गया। मेरे शौहर की आंखों में शिकवा साफ नज़र आ रहा था। वो कहने लगे, सोबिया, मुझे वहाब से ऐसी उम्मीद नहीं थी, कहीं तुमने तो इसे कुछ नहीं कह दिया। मैं घबरा गई थी और अपनी नज़रें चुराने लगी थी। यासिर कहने लगे, सोबिया, मुझे वो लड़का बहुत अच्छा लगने लगा था। ऐसा लगने लगा था जैसे वो मेरा अपना ही बेटा हो। आखिरी बार मुझसे मिलकर भी नहीं गया। चलो वो जहाँ रहे खुश रहे। मैं अपने शौहर के पास से उठकर किचन में आ गई थी। कुछ दिन इस तरह से गुजर गए थे। यासिर ने मुझसे इसके बाद वहाब के बारे में कोई बात नहीं की थी, क्योंकि इनकी एक बहुत अच्छी आदत ये थी कि वो मुझे ज़्यादा शर्मिंदा नहीं किया करते थे। हमेशा मेरी गलतियों को माफ़ कर दिया करते थे और इग्नोर करने की कोशिश करते थे। लेकिन मैं वहाब के लिए अंदर ही अंदर से बहुत टेंशन में आ गई थी। वो एक बहुत अच्छा लड़का था, इसका रवैया बहुत अच्छा था कि वो किसी पढ़े लिखे और अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता होगा। दुआ भी वहाब के जाने के बाद बहुत खामोश रहने लगी थी और मैं इसकी हालत को अच्छी तरह से देख सकती थी। फिर मैं ये भी नहीं समझ पा रही थी कि इसकी ये हालत किस तरह से हो गई है। एक दिन हमारे घर पर मेरे शौहर की भाभी आई थीं। इसकी शादी मुल्तान में हुई थी, इसलिए वो दो दिन के लिए हमारे घर पर आई हुई थीं। आज इसके जाने का दिन था। शाम चार बजे तक वो अपने घर जाने वाली थीं। इसने मुझे बताया कि सोबिया, आपको पता है हमारे मुल्तान में रहने वाले एक मशहूर बाबा यहाँ पर आपके शहर में आए हुए हैं और वो लोगों की परेशानियाँ हल करने के लिए आए हैं। इनकी उम्र और तजर्बा बहुत ज़्यादा है। वो लोगों का इतना अच्छा इलाज करते हैं कि बेउम्मीद लोग भी इनसे उम्मीद लगा बैठते हैं। गूंगे बोलने लगते हैं और अंधे देखने लगते हैं। वो पैसे तो थोड़े ज़्यादा लेते हैं लेकिन काम अच्छा करते हैं। और वैसे भी आप अपनी बेटी पर अब तक काफ़ी पैसे खर्च कर चुकी हैं। मुझे उम्मीद है कि इस बूढ़े बाबा के इलाज से हमारी दुआ भी देखने लगेगी। मैं अपनी जेठानी की बात सुनकर बहुत खुश हो गई थी और मुझे उम्मीद की एक बार फिर किरण नज़र आने लगी थी। ऐसा लग रहा था जैसे कई दिनों के अंधेरे के बाद थोड़ी रोशनी नज़र आने लगी है। मैं कहने लगी, भाभी, क्या वो बूढ़ा बाबा इतना अच्छा है कि मेरी बेटी ठीक हो जाएगी, वो अपनी आंखों से देखने लगेगी? तो वो कहने लगी, भाभी, इस बूढ़े बाबा के तो हमारे मुल्तान में बहुत चर्चे हैं और वो यहाँ पर सिर्फ पंद्रह दिन के लिए ही आया है। इससे पहले वो यहाँ से चला जाए, आप इसका फ़ायदा उठा लो और ज़रूर हमारी दुआ ठीक हो जाएगी। आपको पता है मेरी बहन को अभी तक औलाद नहीं हुई थी। शादी के पूरे सात साल बाद इसका इलाज बाबा से करवाया। इसके बाद इसने एक बेटे को जन्म दिया। अपनी जेठानी की बात सुनकर मुझे उम्मीद जागती हुई नज़र आ रही थी। मैंने अपनी जेठानी से इस बाबा के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन ले ली थी। शाम के चार बजे तक मेरी जेठानी जेठ के साथ अपने घर चली गई थी और इसके बाद मेरे शौहर ऑफिस से जब घर पर आए तो मैंने इनको इनकी भाभी की बताए हुए बाबे के बारे में बताया, मगर बाबा को लेकर यासिर का रवैया कुछ अजीब सा लग रहा था। मैं कहने लगी, यासिर तुम पैसों की परवाह मत करो, मैं अपना जेवर बेच दूंगी, लेकिन अपनी बेटी का इलाज करवा कर ही रहूँगी। यासिर कहने लगे, दुआ के लिए आज तक मैंने कभी पैसों की परवाह नहीं की। मैं तो ये सोचकर परेशान हो रहा हूँ कि हमने अपनी बेटी को आज तक कितनी दवाइयाँ खिलाई हैं, कितने जतन किए हैं, लेकिन आज तक किसी चीज़ का भी कोई असर नहीं हुआ। ये ना हो कि आने वाले टाइम में हमारी बेटी पर कोई परेशानी खड़ी हो जाए। आज यासिर की बातों में मुझे वहाब का चेहरा नज़र आने लगा था। वो बिल्कुल इसके जैसी ही बातें कर रहे थे। मैं गुस्से में उठकर खड़ी हो गई और मैंने यासिर से कहा कि मुझे कुछ नहीं पता, कुछ भी करके आप कल ऑफिस से जल्दी आ जाएंगे और मुझे इस बाबा के पास लेकर जाएंगे। बस फैसला हो गया, जैसा मैंने कहा है वैसा ही होना चाहिए। मुझे अच्छी तरह से पता था कि वो कभी भी मेरी बात को नहीं टालते, वो हमेशा मेरी उम्मीद पर खड़े रहते हैं। अगले दिन वो ऑफिस से जल्दी छुट्टी लेकर आ गए थे। हम शाम के चार बजे के टाइम अपनी बेटी को बाबा के पास लेकर चले गए थे। हैरत की बात तो ये थी कि आज दुआ भी हमारे साथ चलने के लिए मना कर रही थी। कह रही थी, माँ मैं अपना इलाज करवाते करवाते थक गई हूँ, अब मुझे कहीं नहीं जाना। जो कमी मेरे अंदर है मैंने इसको कबूल कर लिया है, अब आप मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। अपनी बेटी की ये बात सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैं अपनी बेटी को ले जाने के लिए इसके आगे हाथ जोड़कर खड़ी हो गई और कहने लगी, बेटी आज मुझे एक आखिरी बार मौका दे दो, इसके बाद मैं तुम्हें कहीं भी जाने के लिए नहीं कहूँगी। वो मेरी बात मान गई थी और हम बाबा की दुकान तक चले गए थे। वहाँ पर तो बहुत ज़्यादा भीड़ लगी हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे हमारा नंबर तो बहुत टाइम बाद आने वाला है। मैंने अपने शौहर की तरफ देखा और कहने लगी, देखा आपने यहाँ पर कितनी भीड़ है, ये सारे लोग यहाँ पर अपना टाइम ज़ाया करने नहीं आए, इन लोगों को फ़ायदा होता है तभी तो यहाँ पर आए हैं। मेरे शौहर भी गौर से भीड़ को देख रहे थे और हमारा नंबर आने में अभी बहुत देर थी क्योंकि बहुत लंबी लाइन लगी हुई थी। सात बज चुके थे तब कहीं जाकर हमारा नंबर आया था। हम बाबा के पास पहुंचे तो हमने अपनी बेटी दुआ को आगे कर दिया और इनको बताया कि मेरी बेटी बचपन से ही अंधी है, मैं चाहती हूँ कि मेरी बेटी की आंखों की रोशनी वापस आ जाए और वो इस दुनिया को देख सके। इसने जैसे ही मेरी बेटी को देखा, इसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट आ गई थी और मुस्कुरा कर कहने लगा, बहन तुम अपनी बेटी को बिल्कुल ठीक जगह पर लेकर आई हो, तुम्हारी बेटी मेरे लिए बहुत स्पेशल है, मैं इसका इलाज भी स्पेशल तरीके से ही करना चाहता हूँ। मैंने सारे लोगों का इलाज इन्हें यहीं पर बुलाकर किया है, लेकिन तुम्हारी बेटी का इलाज मैं तुम्हारे घर पर आकर करना चाहता हूँ। मुझे अपना पता बता दो ताकि मैं वहाँ आकर इस लड़की का इलाज कर सकूँ।
मेरे शौहर ने एक पर्ची पर इनको हमारे घर का पता लिख कर दे दिया। बाबा मेरी तरफ देखकर कहने लगे, देखना बहन, तुम्हारी बेटी की आंखों की रोशनी जल्दी वापस आ जाएगी। इसके बाद तुम्हें सबको मेरे बारे में बताना होगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरे पास आ सकें और सेहतमंद हो सकें। कल को अपने घर के दरवाजे खुले रखना, मैं तुम्हारे घर पहुंच जाऊंगा। मैं बड़ी खुशी खुशी वहां से वापस आ गई थी, लेकिन मेरे शौहर कुछ उदास से नज़र आ रहे थे। मुझसे कहने लगे, सोबिया मुझे बाबा कुछ ठीक नहीं लग रहा, मुझे तो ये शक्ल से ही ढोंगी लग रहा है। मैंने इनको डांट दिया और कहने लगी, यासिर आप भी हद करते हैं, आखिर आपने इनकी ऐसी कौन सी हरकत देख ली जो आपको वो अभी से ही ढोंगी नज़र आने लगे हैं? आप तो पहले से ही इन पर यकीन नहीं कर रहे थे, अब अगर ऐसा ही रहा तो हमारी बेटी का इलाज कैसे होगा? यासिर ने कहा, चलो ठीक है, तुम्हारा जैसे दिल चाहे वैसा करो। मैंने यासिर को सख्ती से मना कर दिया था कि अपने आस पड़ोस में भी किसी को इस बारे में मत बताना कि हमारे घर पर बाबा आने वाले हैं और हमारी बेटी को घर आकर देखेंगे। इस तरह से अगर लोगों को पता चल गया तो फिर लोग हमारे घर पर आ जाएंगे और मेरी बेटी का इलाज ठीक तरह से नहीं हो पाएगा। यासिर मेरी बात को अच्छी तरह से समझ गए थे और मैं बहुत ज़्यादा खुश थी कि चलो मेरी बेटी अब बिल्कुल ठीक होने वाली है। मैंने अपनी बेटी से कहा, तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी तो हम दोनों माँ बेटी बाहर घूमने जाया करेंगे। वो मेरी बात सुनकर हंसने लगी और कहने लगी, माँ मैं भी सब कुछ देखना चाहती हूँ, आखिर ये दुनिया कैसी है। मैंने अपनी बेटी को तसल्ली दी और कहा कि तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी। मेरी बेटी भी यही चाहती थी कि वो ठीक हो और अपनी आंखों से सब कुछ देख सके। फ़िलहाल मैंने अपने शौहर से कह दिया कि वो नाश्ते का सामान लेकर आ जाएं, मैं चाहती हूँ कि बाबा हमारे घर से खाना खाकर जाएं। यासिर सामान लेकर आ गए। अब हमें सिर्फ बाबा के आने का इंतज़ार था। मैंने अपने घर के दरवाजे खुले छोड़ दिए थे। ठीक शाम के छः बजे बाबा और इनके साथ एक आदमी आया था, शायद इनका चेला था। मैं बाबा जी को गेस्ट रूम में ले गई। मैंने बाबा से कहा, बाबा जी आप पहले खाना खा लें। वो मुस्कुराने लगे और कहने लगे, नहीं, पहले मैं आपकी बेटी का इलाज शुरू करूँगा, इसके बाद सब लोग मिलकर खाना खाएंगे। तुम्हारे शौहर कहाँ हैं? इसे भी इसी कमरे में बुला लो। मैं यासिर को भी कमरे में लेकर आ गई थी। उन्होंने दुआ को अपने सामने बिठा लिया, फिर अपने थैले से दो कागज़ की पुड़ियाँ निकाली और फिर मुझसे कहने लगे, जाओ दो गिलास सादा पानी लेकर आओ। मैं जल्दी से दो गिलास पानी लेकर आ गई। बाबा ने वो पुड़िया दोनों गिलासों में डाल दी थी और फिर वो कहने लगे, ये पानी अब तुम दोनों मियाँ बीवी पी लो। पानी पीकर तुम दोनों को अपनी बेटी की आंखों पर फूंक मार देनी है। मैंने तो वो पानी एक ही बार में पी लिया था, लेकिन मेरे शौहर तो एक घूंट पीते ही कहने लगे, इसका जायका बहुत ख़राब है।
बाबा कहने लगे, ये क्या बात हुई, मैं तुम लोगों की बेटी का इलाज करने यहाँ पर आया हूँ और तुम लोग इसको पीने में नखरे दिखा रहे हो। बहुत से लोग तो ये पानी क्या न जाने क्या क्या पी जाते हैं अपने बच्चों की खुशी के लिए। मैंने यासिर को आंखें दिखाईं और कहने लगी, जल्दी से पी लो। वो बेचारे मजबूर हो गए और सारा पानी पी गए। थोड़ी देर ही गुजरी थी कि मेरा सर अचानक भारी होने लगा और मुझे चक्कर आने लगे और मैंने पलट कर अपने शौहर की तरफ देखा तो इनको भी चक्कर आ रहे थे और इनका सर भारी होने लगा था। लेकिन वो बाबा हमें देखकर हंस रहा था। बाबा ने मेरी बेटी का हाथ दबोच लिया था और इसको पकड़कर खड़ा हो गया था। इसे अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा था और मेरी बेटी अम्मी अब्बू बचाओ कहकर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी और वो अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, इसे भागने की भी कोशिश कर रही थी, मगर बाबा के चेले ने इसका हाथ पकड़ लिया। मेरी बंद होती हुई आंखों से मुझे बाबा में एक हैवान नज़र आ रहा था और फिर मैं पूरी तरह से बेहोश हो चुकी थी और मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया था। मगर मुझे ये एहसास हो रहा था कि मेरी बेटी बहुत बड़ी मुसीबत में है। मेरे कानों में लगातार मेरी बेटी की चीखने की आवाज़ें आ रही थीं, लेकिन मैं कुछ भी नहीं कर पा रही थी। न जाने कितने टाइम तक मैं और मेरे शौहर बेहोश रहे। जब मुझे होश आया तो मैं घबरा कर उठ बैठी और चिल्ला चिल्ला कर अपनी बेटी को आवाज़ लगाने लगी। मेरी बेटी हाथों से महसूस करती हुई चलकर मेरे करीब आई तो मैंने इसको गले से लगा लिया। इसकी हालत बहुत ख़राब हो रही थी। बेटी की हालत देखकर तो मेरा बदन बुरी तरह से कांप रहा था। डर की वजह से मेरी बेटी कुछ बोल भी नहीं पा रही थी, बस रोए जा रही थी। मेरी बेटी के कपड़े भी फटे थे और वो बहुत रो रही थी। मैंने जल्दी से यासिर को उठाया और इधर उधर बाबा को ढूंढने की कोशिश करने लगी, लेकिन जब मैं कमरे से निकलकर बाहर आई तो मैंने देखा कि हॉल में ही बाबा और इसका चेला कुर्सी से बंधे पड़े हैं। मैंने अपनी बेटी की तरफ देखा और पूछा, क्या हुआ है बेटा? यासिर भी होश में आ चुके थे। थोड़ी देर बाद ही हमारे कमरे के अंदर पुलिस भी आ गई थी। काफ़ी सारे पुलिस इंस्पेक्टर हमारे घर में आ चुके थे। उन्होंने बाबा और इसके चेले को पकड़ लिया था और अपने साथ लेकर चले गए थे। इनके पीछे वहाब भी खड़ा हुआ था। मैं वहाब की तरफ देखकर बुरी तरह से डर कर रह गई थी। मैं कहने लगी, वहाब तुम यहाँ पर कैसे आ गए? यहाँ क्या हुआ था? वो कहने लगा, आंटी मैं कल आपके घर आया था, तब आप लोग कहीं जा रहे थे। मैंने अपनी बाइक पर आपका पीछा करते करते इस बाबा की दुकान तक चला गया। मैं वहाँ पर बाहर खड़ा आप लोगों का इंतज़ार कर रहा था। आप लोगों की नज़र मुझ पर नहीं पड़ी थी, लेकिन फिर अचानक मेरे घर से कॉल आ गई, इसलिए मैं अपने घर को वापस लौट गया। हाँ, मैंने आप लोगों की बातें सुन ली थीं कि आप लोगों के घर कल बाबा आएगा और दुआ का इलाज शुरू करेगा। मैं अपने घर वापस चला गया था। मुझे आप लोगों की अच्छाई ने बहुत मुतासिर कर दिया था। मैंने ठान लिया था कि मैं आपके घर वापस जाऊंगा, क्योंकि ये कोई अच्छा इंसान नहीं था। ये एक ढोंगी बाबा था, अच्छे लोगों को लूटता था और जवान लड़कियों की इज़्ज़त ख़राब करता था। एक दिन मुझे पता चला था कि इस झूठे बाबा को मुल्तान से भी फ्रॉड की वजह से निकाल दिया गया था। इसलिए मैंने प्लानिंग की हुई थी कि अगर ये बाबा आपके घर पर कोई गड़बड़ी करेगा तो मैं फ़ौरन इसको पुलिस के हवाले करवा दूंगा।
इसलिए मैं दीवार से कूद कर आपके घर के अंदर आ गया था। ये बाबा आप लोगों के साथ जो भी कर रहा था वो सब कुछ मैं देख रहा था। जब इस बाबा ने आप लोगों को बेहोश कर दिया था तो मैं पुलिस को कॉल कर चुका था। आपके बेहोश हो जाने के बाद ये दोनों दुआ के साथ ज़बरदस्ती कर रहे थे। मैंने अपने एक दोस्त के साथ मिलकर बाबा और इसके चेले को पकड़कर कुर्सी से बांध दिया था। खुदा ने हमारी दुआ को बचा लिया है और मैं दुआ को समझा रहा था कि इसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने आप लोगों को होश में लाने की बहुत कोशिश की, लेकिन आप लोग होश में नहीं आ सके। जब थोड़ी देर के बाद आप लोग होश में आ गए तो पुलिस भी आ गई और इन दोनों को पकड़ कर ले गई। मैं वहाब की बातें सुनकर फूट फूट कर रोने लगी। मैं कहने लगी, वहाब मुझे माफ़ कर दो, खुदा तुम्हारा भला करे, तुमने आज हमारी इज़्ज़त को बचा लिया है और मेरी बेटी की जान भी बच गई। वहाब कहने लगा, आंटी आपको उस दिन मेरी बात बहुत बुरी लगी थी, मगर सच तो यही है कि खुदा ने कुछ सोच कर ही दुआ को आंखों की रोशनी नहीं दी। आप खुदा की मर्ज़ी को ही अपनी मर्ज़ी बना लीजिए और इसकी मर्ज़ी के आगे आपको हथियार डालना चाहिए। आपको हर किसी ने लूटा है, मगर क्या फ़ायदा हुआ, अभी तक दुआ देखने तो नहीं लगी। मैं रोते हुए वहाब से कहने लगी, तुम्हारी जैसी बात आज तक मुझे किसी ने नहीं कही थी। बस लोग मुझे डॉक्टर बाबा का बताते थे और मैं इन लोगों की बातों में आती रहती थी। जो जैसा कहता वैसा ही कर लिया करती, क्योंकि बेटा मैं एक माँ हूँ और एक माँ अपनी औलाद की खुशी के लिए सब कुछ कर सकती है। लेकिन किसी ने मुझे ये नहीं बताया था कि खुदा की मर्ज़ी में ही हमें भी राज़ी रहना चाहिए। तो मुझे माफ़ कर दो। मैंने वहाब के सामने हाथ जोड़ लिए थे। इसने जल्दी से मेरे हाथ पकड़ लिए और कहने लगा कि नहीं नहीं आंटी, आप ऐसा मत करें, आप तो मेरी माँ हैं। मैंने खुदा से भी माफ़ी मांग ली थी। मेरे शौहर भी वहाब से मिलकर बहुत खुश हो गए थे। फिर वहाब ने अपने बारे में बताया कि किस तरह इसकी याददाश्त वापस आ गई थी। इसने बताया कि जब वो हमारे घर से चला गया था तो इसको रास्ते में इसके दादा और बाप मिल गए थे, जो इसको ही तलाश कर रहे थे। इन्हें लगा था कि इनका बेटा मर चुका है, लेकिन वो अपने बेटे को ज़िंदा और सही सलामत देख कर बहुत खुश हुए और वहाब को अपने साथ अपने घर ले गए थे। जब वो लोग वहाब को अपने घर ले गए तो वहाँ पर रहते रहते धीरे धीरे वहाँ सबको पहचानने लगा और धीरे धीरे इसकी याददाश्त भी वापस आ गई थी और वो बिल्कुल नॉर्मल हो गया था। लेकिन याददाश्त वापस आने पर वो हमें नहीं भूला था। हम इसे अच्छी तरह से याद थे, जिस तरह से हमने इसकी जान बचाई थी और इसे अपने घर में जगह दी थी। वहाब ने हमें अपनी फैमिली से भी मिलवाया था। इसकी फैमिली काफ़ी अच्छी और पढ़ी लिखी थी। वो बहुत अमीर लोग थे। वहाब ने मेरी बेटी को अपनी बहन बना लिया था और मेरे शौहर तो वहाब को अपना बेटा ही मानते थे। मेरी ज़िंदगी में शायद अभी तक एक बेटे की कमी थी, जो कि वहाब के आने से पूरी हो गई थी। वहाब के और हमारी फैमिली के रिलेशंस काफ़ी अच्छे हो गए थे। हम लोग एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे तरीके से रहते थे। अब देखते ही देखते मेरी बेटी बीस साल की हो गई। वहाब की ताई को हमारी बेटी दुआ बहुत पसंद आई थी, इसलिए उन्होंने अपने बेटे का रिश्ता मेरी बेटी के लिए भेज दिया था। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि जिस लड़के के लिए मेरी बेटी का रिश्ता आया वो लड़का बोल नहीं सकता था। दोनों में एक ही कमी थी, इसलिए वो दोनों एक दूसरे की कदर करने लगे थे। मैंने अपनी बेटी की शादी वहाब की ताई के बेटे के साथ कर दी थी।
मेरी बेटी अपनी ससुराल में बहुत खुश रहती थी, क्योंकि वहाँ पर इसका ख्याल रखने वाले बहुत सारे लोग हैं। शायद मेरी बेटी की किस्मत में ही ऐसा लिखा था। इस लड़के में भी एक कमी थी और मेरी बेटी में भी एक कमी थी, जिस वजह से इन दोनों का नसीब एक साथ जुड़ा हुआ था। फ़िलहाल दोनों बच्चों की ज़िंदगियां अच्छी गुजर रही हैं और जिस दिन मेरी बेटी की शादी हुई, मैं अपनी बेटी की तरफ से बेफिक्र हो गई।